Lab experiment. Lab experiments जो हैं कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। हर चीज़ आवाज़ से लेके नंबर ऑफ ट्रायल्स जो दिए जा रहे हैं वो सब कंट्रोल्ड होते हैं। ये हाईली कंट्रोल्ड कंडीशंस होती हैं, उनके अंदर कंडक्ट होती हैं। वो लैब के अलावा भी हो सकती है, आप किसी कमरे को, किसी भी जगह को, एक्सपेरिमेंट को, रिसेप्शन हॉल को, किसी के घर के किसी कमरे को उसमें कर सकते हैं, लेकिन होता सब कुछ कंट्रोल है। एग्जैक्ट एक्यूरेट मेजरमेंट पॉसिबल हैं, चाहे वो दिल की धड़कन आप मेजर कर रहे हो, जैसे कि एक लाई डिटेक्टर होता है जो हम फोरेंसिक साइंस में भी, पंजाब में भी यूज़ हो रहा है, उसमें वो लगाते हैं और वो जो कुछ बोलता है मुजरिम या कोई और, तो वो झूठ बोलता है तो उसके दिल की धड़कन और उसके रोंगटे जो है वो बता देते हैं, तो वो वो एग्जैक्ट मेजरमेंट आ रही होती है। ये एक्सपेरिमेंटल ग्रुप और कंट्रोल ग्रुप को कंपेयर भी करता है, ठीक है। एक को एक ट्रीटमेंट दी, दूसरे को दूसरी दी और फिर देखा कि क्या फ़र्क आया है दोनों में। कंट्रोल क्योंकि होता है, हम ये समझते हैं कि उसी चीज़ की वजह से हुआ है जो हमने इनके साथ की, तो ये मकसद होता है अक्सर Lab Experiments का। रिसर्चर डिसाइड करता है कहाँ होगा, किस टाइम पे होगा, किन के साथ होगा, किन हालात में होगा, और एक स्टैंडर्डाइज प्रोसीजर लिखा होता है लैब का, जैसे केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो के एक्सपेरिमेंट्स में होता है। मिलग्राम का जो एक्सपेरिमेंट था, एक सोशल एक्सपेरिमेंट एक तरह से था, एक सोशल बिहेवियर का, उसमें ओबीडियंस देखी गई थी। तो ये लैब में हो रहा है, झूठ मूठ का उनको कहा जाता है कि इनको शॉक्स लगाने हैं और कुछ लोग बटन दबा के उन्हें शॉक्स लगाते हैं। It's a long story, but just to tell you कि Lab Experiments किस तरह से होते हैं। पैवलोव ने ये कुत्ते पे एक्सपेरिमेंट किया था रशिया में बहुत पहले, नाइनटीन अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में। वो ये देख रहा था कि खाना देख के उसके मुंह में पानी भर आता है। फिर उसने देखा कि खाना आने से पहले ही घंटी बजा दें, तो जब खाना आता है तो उसको लगता है कि खाने से पहले घंटी बजेगी, तो फिर जब घंटी बजती है उसके मुंह में पानी आ जाता है। पहले मुंह में खाना डालने से आता था, अब घंटी बजने से आ जाता है। फिर वो घंटी बजाते हैं और खाना नहीं लाते, फिर भी पानी आ जाता है। इसको उसने कंडीशनिंग के असूल बताए, और इसको मैं ह्यूमन पे इस तरह अक्सर समझाती हूँ स्टूडेंट्स को कि अफ्तारी से कुछ देर पहले जब बर्तन खड़क रहे हों या कोई चाट मसाला लेके गुजरे तो आपके मुंह में पानी आ जाता है। बल्कि अभी मैं चाट मसाले का जिक्र करूँगी, उस पर लीमू हो तो आपके मुंह में पानी आ जाएगा, क्योंकि कंडीशनिंग हुई है कि जब आप खाएंगे और मुंह में डालेंगे तो उसके जायके से आपके अंदर एक वो।
मज़े की कैफियत पैदा होगी। तो ये एक्सपेरिमेंट यूज़फुल होते हैं लैब के, इससे कुछ बातें समझ आती हैं। तो ये हैं कुछ Lab Experiments. इसका फ़ायदा या स्ट्रेंथ ये होती है कि इनको दोबारा दोहराया जा सकता है, रेप्लिकेट किया जा सकता है, कॉपी किया जा सकता है, जिसने किया है वैसा ही आप दोबारा करते हैं, और ऐसा अक्सर होता है क्योंकि एक ही तरह का प्रोसीजर है, ये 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 करना है, ये मशीन है उसमें ये करना है, इतनी देर में टाइम लेना है, ये स्टॉप वॉच यूज़ करनी है, फिर खाना देना है, प्रिसाइज कंट्रोल होता है। एक्सट्रेनुअस का मतलब है कि कोई लैब से बाहर की चीज़ असरअंदाज नहीं हो रही, आप जिस पे कर रहे हैं वो ही उसका ऊपर उसका जवाब दे रहा है, और इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स जो हैं वो आप कंट्रोल कर सकते हैं। फिर cause and effect relationship settle होती है कि इसी चीज़ की ये इसका कॉज है और ये इसका इफ़ेक्ट है, ये असर वो चीज़ है जिसकी वजह से ये असर हो रहा है। इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं क्योंकि हर चीज़ आर्टिफिशियल लैब में नहीं की जा सकती, इंसान की ज़िंदगी ऐसी नहीं है कि उसको आप तमाम कुछ लैब में करें। कोई अननेचुरल बिहेवियर जो लैब में हो रहा है, हो सकता है कि वो असल ज़िंदगी में वो बंदा ना कर रहा हो। तो जैसे उन्होंने गुस्सा दिलाने की स्टडीज़ की कि उसको कहते थे कि जी आज हम ना कोई मेमोरी का टेस्ट कर रहे हैं, आप यहाँ बैठ के इंतज़ार करें, ठीक है, जैसे आप यहाँ लाने से पहले ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि ये जी आप यहाँ बैठें और वहाँ कोई आके कोई भौंडी हरकत, कोई गुस्सा दिलाने वाली बात या कुछ और करे, या टेम्परेचर बहुत ऊंचा कर दें कमरे का, अब उनको नहीं पता एक्सपेरिमेंट किस चीज़ का हो रहा है, तो उसमें वो रिएक्ट करते हैं। ये उन्होंने देखा कि लैब में जब वो एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने गुस्से पे, तो अगर टेम्परेचर ज़्यादा था तो लोग ज़्यादा चिड़चिड़े हो रहे थे, ठीक है, आम ज़िंदगी में भी जब टेम्परेचर ज़्यादा हो तो लोग चिड़चिड़े होते हैं, लेकिन आम ज़िंदगी को देखने के लिए ये करके दोनों को मैच करना है, वरना ये एक आर्टिफिशियल रह जाता है। तो ये इसकी एक कमज़ोरी है। रियल लाइफ सेटिंग में आप जनरलाइज कर सकते हैं कि नहीं। फिर इसमें डिमांड कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत होती हैं, एक्सपेरिमेंटर का इफेक्ट होता है, वो एक बंदा एक बंदे पे कर रहा है ना, तो हो सकता है कि मैं असरअंदाज हो रही हूँ, मेरी टोन, जिस अंदाज से मैं देख रही हूँ, स्माइल कर रही हूँ वगैरह, उससे रिजल्ट्स में बायस आ जाता है।